राम राम, नमस्कार आप सभी को। तो कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी भी बेहतर तरीके से कर रहे होंगे। और इस समय आप सभी रिवीजन के रूप में अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं IA का old paper, जो कि 2018 का पेपर है। हालांकि आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो जिन्होंने नहीं देखा उन्हीं के लिए ये पेपर मैं लेकर आ रहा हूँ। मुझे दो चार कमेंट भी, मैसेज भी मिले थे कि सर IA का पुराना पेपर लेके आइए, लेकिन मैं आज इस वीडियो में आपको जीके सेक्शन बताने वाला हूं कि जीके सेक्शन जो है किस प्रकार के लेवल का आते हैं प्रश्न, और इसमें प्रश्नों का जो लेवल कह लीजिएगा, प्रारूप कह लीजिएगा, किस प्रकार का प्रारूप प्रकृति देखने को मिलेगी, ये सभी चीज़ों का हमें पता लगेगा आज की इस वीडियो में। और दोस्तों, आने वाले पेपर के लिए हम उससे पहले हमें पुराने पेपर भी देखना चाहिए, जिससे कि हमें थोड़ी सी और एक मार्गदर्शिका के रूप में ताकत मिल सके। ऐसे इस प्रकार के प्रश्न आपको परीक्षा में पूछेंगे। और देखिए, इसकी मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ। पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी? इस वेबसाइट पर मिलेगी पीडीएफ। आपको करना क्या है, सिंपली गूगल में जाना है और गूगल में जाके आपको टाइप करना है, क्या करना है, RAJASTHAN CLASSES। तो आपको वहाँ पे RAJASTHAN CLASSES टाइप करोगे लेटेस्ट पोस्ट में मिल जाएगी, या फिर आप सूचना सहायक लिखते हैं तो भी मिल जाएगी, है ना, सूचना सहायक old paper, या फिर आप हमें इस नंबर पर मैसेज कर लेते हैं, है ना, तो आपको हम डायरेक्टली जो है इसका लिंक भेज देंगे ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, आपको ग्रुप वगैरह में भी ऐड करवा लिया जाएगा। चलिए दोस्तों, शुरू करें आज का पेपर। और आज का पेपर शुरू करें तो इसमें सबसे पहला जो प्रश्न आ रहा है कि मज़ार ए फ़करी निम्न में से किस जिले में स्थित है। देखिए, बहुत आसान सा सवाल है और आपको भी साथ साथ में आंसर देना है अगर हो सके तो। मज़ार ए फ़करी निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो ये आपके डूंगरपुर जिले में पड़ता है मज़ार ए फ़करी, ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका लॉक हो जाएगा। अगला सवाल है देखिए कि निम्न में से इसरो के कौन से मिशन का लॉन्च जो है पुनर्निर्धारित रीशेड्यूल किया गया। तो देखिए, ये करंट का क्वेश्चन है उस समय का, और उस समय ये 2018 का पेपर है, तो ये जी सेट इलेवन, जी सेट इलेवन का था, लेकिन अब ये प्रश्न आपका नहीं आने वाला। विश्व बैंक की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। इंडेक्स के अनुसार भारत में राजस्थान की रैंक क्या है? तो यहाँ पे राजस्थान के उस समय 8वीं रैंक थी। अभी देखिए दोस्तों, लेटेस्ट डेटा आपको पढ़ने पड़ेंगे, है ना। अगर आपने पेपर नहीं देखा है तो अभी देख पा रहे हैं, और पेपर के जरिए आपको पता लग रहा है कि लेटेस्ट डेटा हमें अच्छे से जान लेना चाहिए। तो आपको कोई भी करंट की बुक ले आनी है और उनमें से डाटा अच्छे से पढ़ लेना है। निम्न में से किस वर्ष में राजस्थान में पेटेंट सूचना केंद्र की स्थापना की गई? इंपॉर्टेंट सवाल है, हो सकता है एग्जाम में पूछा जाए। पीआईसी जिन्हें कहते हैं हम, पेटेंट सूचना, patent important sorry information centre. तो इसकी स्थापना की बात करें, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसकी स्थापना हुई है, यानी ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर है।
अगला सवाल है, राजस्थान सरकार द्वारा लॉन्च किए गए वन स्टॉप सॉल्यूशन का नाम क्या है जो स्टार्टअप व वेंचर कैपिटलिस्ट के लिए है? वेंचर कैपिटलिस्ट के लिए है और राइट आंसर आपका हो जाएगा आई स्टार्ट। आई स्टार्ट को लॉक करेंगे। देखिए आपको आईटी सेक्टर में जो भी बदलाव हुए हैं, जो भी कुछ नया हुआ है, उसको अच्छे से करंट को आपको करके जाना है, कवर करके जाना है। एग्जाम में सवाल आपके लगभग पाँच से सात देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट सवाल है, in which of the following cities, देखिए वर्ष 2017 के दौरान आईटी गतिविधियों और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए डीजी फेस्ट का आयोजन निम्न में से किन शहरों में किया गया? तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर है वो देखिए कौन से शहरों में किया गया था, तो कोटा और उदयपुर में किया गया था। कोटा व उदयपुर में, जिस प्रकार से अभी जी ट्वेंटी का हुआ था, है ना, जयपुर और उदयपुर में। आ, आ, देखो सैटनेबल उदयपुर में हुआ था, जो जी ट्वेंटी पर्यटन है वो आपके जयपुर में हुआ था। इस प्रकार से प्रश्न भी आपको पूछे जा सकते हैं। अगला सवाल है कि राजस्थान सरकार की ईमेल सेवा का क्या का नाम है जो कि यूजर्स को उनके ईमेल एड्रेस क्षेत्रीय भाषाओं में व हिंदी में बनाने की सुविधा देती है। ये राजस्थान की बात है और राजस्थान की अगर बात है तो हम जाएंगे राजमेल के साथ में, है ना। जिस प्रकार से राजनेट है उसी प्रकार से राजस्थान में राजमेल है। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सी सरकारी एप्लीकेशन भारत के विदेशों में चल रहे मिशनों की सूचना का स्रोत है? तो इसका राइट आंसर है मी मिया इंडिया, है ना, मिया इंडिया या फिर मे इंडिया कह लीजिएगा या मिया इंडिया कह लीजिएगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है कि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन यानी एन आर एल एम, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को कब शुरू किया गया था? तो इसको शुरू किया गया था 2011 में, और 2011 में शुरू किया गया था उस समय 2011 में भी इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था जो आपका आईए का पेपर हुआ था उस समय, तो ये भी हम आपके सामने रखेंगे 2011 का पेपर भी। निम्न में से किस शहर में माइक्रोसॉफ्ट का मुख्यालय स्थित है? माइक्रोसॉफ्ट का एमएस जो हम पढ़ते हैं, एमएस वर्ड, एमएस ऑफिस पढ़ते हैं ना, एमएस ऑफिस जो है वो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो माइक्रोसॉफ्ट का मुख्यालय कहाँ पर है? तो हम कहेंगे वॉशिंगटन में है, वॉशिंगटन। आपका ऑप्शन ए है जो सही आंसर होगा। निम्न में से किस प्रकार के प्रिंटर में प्रिंटिंग रिबन काम में आती है? ये सवाल वैसे जीके का नहीं है, लेकिन फिर भी हम बात कर लेते हैं। Dot matrix printer, dot matrix printer आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आएगा सीधा यहाँ पे। देखो ये सवाल क्या है, ये जीके का सवाल है कि अजंता की गुफाएं इनमें से किससे संबंधित है। ये सवाल आपसे पूछा गया था, अजंता की गुफाएं। तो इसमें जातक कथाएं जो है इनसे संबंधित है, अजंता की गुफाएं इससे संबंध रखती है, ठीक है। अगला सवाल है, ए बी डी विलियर्स का सबसे तेज 8000 ओडीआई रन बनाने का रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? इनमें से किसने तोड़ा था? उस समय की बात है, यानी 2018 की बात है, ठीक है। और अभी भी ये तो आगे भी और चला जाएगा, लेकिन फिर भी हम कहें तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। और अब अगर आपसे सवाल पूछा जाएगा तो क्रिकेट में तो ये जो अभी वर्ल्ड कप हुआ है, है ना, वर्ल्ड कप हुआ है, इसी से सवाल पूछे जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, निम्न में से किस पुस्तक के रचयिता मुंशी मुंशी प्रेमचंद नहीं है? देखो गबन के हैं, मानसरोवर, गोदान, गोदान के भी है, द गाइड, द गाइड जल्दी से बताइए, द गाइड के नहीं है ना, क्योंकि ये इंग्लिश में नाम है और, और वे जो है हिंदी काव्य के थे। तो हम बात करें तो राइट आंसर आप सभी का ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल देखिए, राष्ट्रीय आय में किसको सम्मिलित नहीं किया जाता? तो राष्ट्रीय आय में जो है देखो एक फर्म का विक्रय इनको किया जाता है, कर्मचारियों के वेतन को किया जाता है, सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र के निर्यात को किया जाता है, export of information technology sector बिल्कुल किया जाता है, सेल ऑफ लैंड इसको नहीं किया जाता, यानी ऑप्शन सी सॉरी डी आपका करेक्ट आंसर होगा। देखिए ग्रीन सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाली विश्व की प्रथम मेट्रो प्रणाली कौन सी है? इनमें से जयपुर है या दिल्ली है या चेन्नई है या फिर मुंबई है। इनमें से वो मेट्रो कौन सी है? वो मेट्रो है दिल्ली मेट्रो, यानी ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, देखो राजस्थान का कौन सा लोक नाट्य, यहाँ से आपके राजस्थान जीके के सवाल शुरू होते हैं और राजस्थान जीके स्पेशली हम लोग यहाँ से कवर करने वाले हैं, ठीक है। राजस्थान का कौन सा लोक नाट्य मेरू नाट्य के नाम से भी जाना जाता है? मेरू नाट्य के नाम से भी जाना जाता है। तो भवाई को लॉक करें या गवरी को? बोले सर गवरी को भीलों के द्वारा ये किया जाता है और मुख्य रूप से उदयपुर साइड में ये पॉपुलर है। किस साइड में? उदयपुर साइड में। ऑप्शन सी आपका लॉक हो जाएगा। अगला सवाल, और भवाई भी उदयपुर साइड में ही है। अगला सवाल पूछा गया कि हाल ही में की गई घोषणाओं के अनुसार हृदय रोगियों के लिए कौन सी निःशुल्क सुविधाओं का आरंभ किया गया? लेकिन आप करंट अभी का पढ़ के जाइएगा भैया, है ना, आप अभी का करंट पढ़ के जाएंगे तो ही आपका काम बन पाएगा, क्योंकि पुराने नहीं पूछे जाएंगे। हालांकि इसका राइट आंसर एंजियोग्राफी था। अगला सवाल, ये सवाल आपका स्टैटिक है, बिल्कुल हिस्ट्री का सवाल है। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए सही सुमेलित कौन सा नहीं है? देखो प्रजामंडल और संस्थापक। सिरोही की बात करें गोकुल भाई भट्ट सही है, करौली की बात करें तो लोकचंद माथुर सही है, जैसलमेर में मीठालाल व्यास थे, अलवर में लादाराम व्यास दे रखा है। हालांकि ये जो है गलत है आपका, ठीक है, क्योंकि अलवर में जो है जोशी जी थे, एक मोदी जी थे, है ना। अगला सवाल देखिए कि निम्न में से कौन सा क्षेत्र मीरा पुरस्कार से संबंधित है? अभी जो आपको पता हो तो जो मीरा पुरस्कार दिया गया है, है ना, मीरा पुरस्कार, सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार, ये जो पुरस्कार है साहित्य अकेडमी के, संगीत नाटक अकादमी के, सभी को रट के जाइएगा, एक या दो प्रश्न जरूर आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है साहित्य, यानी ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला सवाल है, जहाँ प्रतिवर्ष प्राकृतिक रूप से मिट्टियों का नवीनीकरण होता है वह क्षेत्र जो है क्या कहलाता है? बांगर, भाबर या तराई या खादर। देखिए हम बात करें भाबर प्रदेश हमारे इस साइड में है नहीं, राजस्थान में न ही तराई प्रदेश है, बांगर और खादर कह सकते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। थोड़ा सा हमें लॉजिक के साथ में भी पढ़ना होगा, क्योंकि भाबर और तराई जो है ये उत्तरी भारत में है। अगला सवाल है, हुरडा सम्मेलन का आयोजन निम्न में से किस वर्ष में किया गया था? हुरडा सम्मेलन जो कि वर्तमान भीलवाड़ा में, भीलवाड़ा में किया गया था सत्रह सत्रह सात सत्रह सौ चौंतीस, ठीक है, ये आपको याद रखना है, 17 जुलाई 1734 में ये हुआ था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। कटे हुए कान तथा जटा निम्न में से किसका परिचयात्मक प्रतीक होते हैं? या फिर यूँ कह लीजिएगा कि कटे हुए कान तथा जटा जो है किसका प्रतीक है? तो ये जो है प्रतीक है औघड़ जोगियों के या फिर रावल जोगियों के। बिल्कुल रावल जोगी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका। ये आपके एग्जाम में सवाल 2018 में पूछा गया है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है कि एक जनवरी 2018 से सहकारी भूमि विकास बैंकों द्वारा किसानों से वसूली जाने वाली नई ऋण ब्याज दर क्या है? तो इसकी बात करें हम उस समय का करंट का है, इसको हम इग्नोर करते हैं। और अगला सवाल देखिए, राजस्थान में देखिए ये खैर ये भी उसी समय का है या फिर इसको आप स्टेटिक में ले सकते हैं। राजस्थान में W P L, W P L के लिए आधार वर्ष किस वर्ष को माना जाता है? ये डब्ल्यू पी एल को माना जाता है आपके 1999 से 2000। और बाकी जो आपने पढ़ा होगा 2011 से 2011-12 किसको माना जाता है, सभी को विदित है ना? हाँ, तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ अगर आपको आप तक जानकारी है तो। कचनार चौधरी का संबंध किस खेल से संबंधित है? तो शॉर्ट पुट से संबंधित था उस समय। अब आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है क्या कि एग्जाम में सवाल खेल से संबंधित भी पूछे जाएंगे, खेल से संबंधित है ना, तो आपको अच्छे से ये भी याद रखना है खेल से संबंधित वाले प्रश्नों के बारे में, तो वो भी आप अच्छे से करके जाइएगा। अगला सवाल है देखिए कि कर्नल जेम्स टॉड ने हिंदू ओलंप ओलंपस किसे कहा था, है ना? ये किससे कहा था? टॉडगढ़ को नहीं कहा, ऊपरमाल के पठार को भी नहीं कहा, उत्तर पश्चिमी मरुस्थल को भी नहीं कहा, माउंट आबू को कहा था, है ना, माउंट आबू को। तो ऑप्शन है अपना माउंट आबू भी, माउंट आबू ऑप्शन में है, यानी ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल है कि पीपल पन्ना जो है ना ये क्या है? तो पीपल पन्ना क्या है दोस्तों ये आपको बताना है। राइट आंसर जो है वो क्या होगा? आप कहेंगे सर पीपल पन्ना जो है ये है अपना ऑप्शन बी, स्त्रियों के कान का आभूषण है, पीपल पत्रा भी बोल सकते हैं, पीपल पत्र है ना, पीपल पत्र भी कई बार कहते हैं कहीं कहीं पे, तो पीपल पन्ना भी बोल सकते हैं। और भी बहुत सारे आभूषण हैं जैसे कानों के, कानों के और कौन कौन से आभूषण हैं, जैसे झुमका है, है ना, झुमका कानों का आभूषण है, टोटी जैसे टोटियाँ जो है ये भी कानों के ही है, ठीक है, झुमरियाँ। और पुरुष जो है कानों में क्या पहनते हैं, लूंग पहनते हैं। पुरुषों के लिए कानों के आभूषण जो है वो क्या है, लूंग या फिर लौंग है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। आंसर जो है आपके। अगला प्रश्न है कि राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर उन्नीस सौ चौंसठ होगा, यानी ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। बड़ा अच्छा सवाल है। और एक और सवाल हम देखने वाले हैं, जो पूछा जा रहा है, निम्न में से कौन सा जिला माही गाई लेवल कैनाल शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है? तो क्या होगा राइट आंसर? माई गाई लेवल देखो कैनाल शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है, तो डूंगरपुर नहीं है, बाकी सभी है। तो ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमने जीके के सेक्शन को कवर करा है। जीके के सेक्शन के प्रश्न जो हमने पढ़े हैं, इन प्रश्नों का प्रारूप आपको पता चला है, फॉर्मेट की भाई किस प्रकार की प्रकृति के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इस अकॉर्डिंग या फिर यूँ कह लीजिएगा इस हिसाब से हमने पढ़ा है, ताकि आपको आगे के लिए आगामी जो परीक्षा है आपकी, इस परीक्षा में आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। अभी भी जो है हम कहें तो 20 दिन शेष है और हमें पुराने पेपर अच्छे से हल कर देने चाहिए। अब देखिए पुराने पेपर आपको देखो 2011 का मिलेगा, 2013 का भी मिलेगा और 2018 का भी मिलेगा, कंप्लीट विद कंप्यूटर के आंसर भी है ना, विद कंप्यूटर सब्जेक्ट भी, हमारा जो कंप्यूटर सब्जेक्ट आएगा उसके भी आपको उसका सॉल्यूशन सही तो जो है मिल जाएगा आपको पेपर। वो कहाँ पे मिलेगा मैंने आपको बताया, या तो आप इस नंबर पर मैसेज करें अपना नाम और ज़िला लिखकर, और आपको ज़रूरत किसकी है वो ज़रूर है जो आ, मैसेज में करें, या फिर आप इस वेबसाइट पर सर्च करके भी ले सकते हैं। ठीक है, ओके, बिल्कुल आ, मिलते हैं अगली क्लास में। अगर पहली बार हो चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये सारे पेपर जो है हम सॉल्यूशन देखेंगे, 2013 का भी देखेंगे और 2011 का भी देखेंगे, तो बने रहिएगा। ऑल द बेस्ट आप सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।